हम लोगों ने अक्सर सब से सुना है, बरे बुजरों से सुना है, कि हमें अपने मन पर काबू रखना चाहिए, यहां तक कि गीता में स्ट्रिक्रिश्न ने अपने उब्देश में कहा, कि हमें अपने मन को पर काबू रखना चाहिए, मन तो काफी चंचल है, हम उसे कैसे मन तो काफी बलवान है अब उसे कंट्रोल करके अपने जरूरी कर्मों को कैसे करें आज की वीडियो बहुत ही पहतरी इन वीडियो है आईए कुछ नया सीखते हैं आप ये वीडियो पूरी देखें दोस्तों अभी लगातार दिल की बात मोटिवेशन के साथ यूटूब चैनल के माद्यम से हैं मैं आपको बताऊंगा कि मन पर कंट्रोल कैसे करते हैं क्योंकि एक बार यदि हमने अपने मन पर काबू करना सीख लिया तो किसी भी काम को करते समय हमारा मन भटकेगा नहीं और यदि भटका तब भी हम उसे वापस कंट्रोल करके दुवारा काम पर लग सकते हैं अभी आप किसने किसी काम को करते होंगे तो बीच में ही मन भटकने लग जाता है और आप अपने कामों को छोड़ देते हैं आईए एक कहानी के माध्यम से हम समस्ते हैं कि हम अपने मन को काबू में कैसे रखे एक गाउं में एक राजा थे जिनके पास एक घोरा था राजा उस घोरे से बहुत ही ज़्यादा प्यार करते थे लेकिन उस घोरे में एक बहुत बरी कमी थी उसे खाने के लिए बहुत ज़्यादा चाहिए होता था राजा इससे काफी दुखी होने लगे क्योंकि हर थोरी देर में घोरा भूखा हो जाता राजा ने मंतरी को बुलवाया और उससे कहा यदि इस घोरे को कंट्रोल नहीं किया गया तो ये हमारे राजी का सारा खाना खा जाएगा और राजी बरवाद हो जाएगा राजी में अकाल पर जाएगी राजा ने मंतरी से कहा अब इस घोरे को तुम्हें कंट्रोल करना ही होगा यदि तुम नहीं कर पाएगग मंत्री ने राजा की बात सुनी और उस घोरे को कंट्रोल करना शुरू कर दिया मंत्री जब भी उसे कुछ खाने को देता तो वह कुछी देर में फिर से भुखा हो जाता और खाना ना देने पर जोर जोर से चिलाने लगता ये सिल्सला लगभग एक सप्ताह तक चला लेकिन मंत्री घोरे को कंट्रोल नहीं कर पाया मंत्री उदास होकर पेर की नीचे बैठ गया और दुखी होने लगा इस बात से कि राजा उसे मंत्री के पत से हता दे तब ही उस राजते से गुजरते हुए एक सादू वहां आते हैं और मंत्री से कहते हैं क्या तुम उदास हो परिशान हो क्या हुआ हुआ हमें बताओ मंत्री पूरी बात बता देता है उस सादू को सादू बोलते हैं बस इतनी सी बात है मैं उस घोरे को आसानी से काबू में कर सकता हूँ चलो मुझे लेकर चलो सादू उस घोरे के पास जाते हैं दोस्तो आगे की वीडियो आपको सकेंड पार्ट में मिलेगी तब तक के लिए ख्याल रखते सुरक्षित रहें जैहन दोस्तों दोस्तों। इसले वीडियो में हमने जाना कि मंत्रे अपनी समस्या साधू को बताते हैं और साधू उनसे कहते हैं कि मैं इसका हल निकाल लूगा आप मुझे ले चले उस घोरे के पास साधू घोरे के पास जाते हैं उनकी एक हांत में डंडा होता है और दूसरे हांत में खाना होता है सादू पहले दो बार उसे खाना खिलाते हैं और तीसरी बार उसे डंडे माते हैं गोरा दर्द में होता है भाग जाता है चिलाता है कुछ गंटे बाद वह घोरा फिर से खाना खाने के लिए आता है सादू फिर से वही काम करते हैं दो बार खाना खिलाते हैं और तीसवी बार उसे मारते हैं फिर घोरा डर कर भाग जाता है अब घोरा फिर से आता है और दो बार खाना खाने के बाद वो बिना मार लगने से पहले ही वहां से चला जाता है क्योंकि घौरे को समझ में आ जाता है कि अब उसे फट से मार परने वाली है अगर वो तीसरी बार खाना खाया तो और ऐसे करते करते साधू कुछ थे मेहनों में घौरे को पूरी तरह से सुधार देते हैं अब वो सिर्फ दिन में तीन वार खाना खाता है दोस्तों घोरे की आड़त के विजारने के पीछे राजा कहा था क्योंकि राजा उससे अफाक प्रेम करता था उसे जब भी भूख लगती तुरंत खाना दे देता था वैसे ही राजा की जगह आप है और भूरे की जगह आपका मन आपका मन आपसे दिन वर कुछ न कुछ मांगता है कभी गेम खेल लो तो किसी से बाप कर दो कभी फाल्तू के वीडियो देख लो तो कभी बाहर घूंग लो या कोई नसा कर लो या कभी ऑनलाइन रह लो या कभी पबजी खेल लो या कभी फ्री फायर में डूप जाओ और आपका मन वह चीज तुरंत दे देता है और आप मन को वह चीज तुरंत दे देते हैं इसलिए उस घोरे की तरह आपका मन बेकाबू हो चुका है अब आप खुद सोचो यही हाल रहा तो भविश्य में आपके साथ क्या होगा आपका घोरा आपके पूरे समराज्य यानि कि आपके पूरे लाइफ को बरबाद कर देगा और इसके जिम्मेदार सिर्फ आप होंगे क्या आप जानते हैं 99% लोग जन में लेते हैं और सारे उम्र रोते रोते गुजार देती हैं और मुझे उनके दुख से कोई फर्क नहीं परता मुझे उनके दुख पर कोई दया नहीं आती अब आप सोच रहे होंगे कि ये वैक्टिक इतना कठोर है कितना निरलज है जो कि लोगों के दुख से इसे कोई फर्क नहीं परता तो एक बात सुचो जीवन सब को मिला है लोग अपने मन के मुताबिक आँख बंद करके चलते हैं तो अंत में दुख होते हैं कि मेरी किस्मत खराब है मेरी किस्मत अच्छी नहीं है मेरी आदत खराब है उन्होंने अपने मन को कभी काबूर में रखता ही नहीं बलकि हमेशा अपने मन की बात मानते रहें कहीं अपने घोरे अपने मन को ज़्यादा खाने मत दो उसमें उसकी नहीं बलकि आपकी गलती है यदि आपने हर समय मन को उसकी पसंद की चीज देने पर रोक नहीं लगाई तो आपका जीवन के अंत्मिन 90% लोग में सामिन हो जाओगे जीवन में कुछ बढ़ा नहीं कर पाओगे तो आपको 1% लोग में सामिन होना है तो इध्यास उठा कर देख लो दुनिया वही लोग बदलते हैं जो खुद पर कंट्रोल करते हैं मन को काबू में रखते हैं अब आपको ये करना होगा कि आप घोरे को खाना कम दीजी आपको छोटे-छोटे नियम बनाने होगे अभी घोरा हर थोरी देन में खाना माने रहा होगा तो आपको उसे समझाना होगा कि ज़्यादा खाना खाने ना तेरे लिए सही नहीं है यदि अभी वो एक घोर घोर खाना मांग रहा है तो केवल आठ वर दीजीए उधारण यदि आप दिन में 24 घोर घोराद कर रहे हैं काम छोर मुबाइल चला इससे बात कर ये काम जरूरी है वो काम जरूरी है थोड़ा ऑनलाइन रहा थोड़ा पबजी खेल थोड़ा टिक टॉक की वीडियो देख और भी ऐसे विचार आएंगे आपके दिमाग में उस वक्त आपको खुद से कहना है एक घंटा तो मैं अपने इस काम को दे रहा हूँ अभी तो मैं किसी हाल में नहीं उटने वाला आपका मन थोड़ी देर में फिर आप से कहेगा बाद में कर ले पढ़ाई बाद में कर ले काम लेकिन आप फिर से उसे वहिक कहना अभी नहीं एक घंटे बाद 4-5 बार 7-7 मना कर देंगे तो आपका मन समझ जाएगा बिल्कुल उस घोरे की पिटाई की तरह जैसे घोरे की पिटाई होने पर वग नहीं आने लगा तो आपको भी बार बार मना करना होगा अपने मन को आपका मन समझ जाएगा चुप रहने में ही भलाई है और वो अपने काम में आपका साथ देना सुरू करतेगा इस तरह आप धीरे धीरे मन पर कावू कर पाएंगे मन पर कावू करना सिख जाओ और मन आपको बाद मानना शूरू कर देगा यदि आपको एक घंटे भी ज़्यादा लगता है तो 30 मिन आपश और भी ज़्यादा लगता है तो 15 मिनट गाम किजी पढ़ाई किजी जो आपके लिए जरूरी है और यदि मन किसी और काम को करने के लिए कहे तो उसे कहना बाद में मिलते हैं यार अभी तो काम को करे बिना नहीं करूँगा बाद में उसकाम करूँगा इसी तरह आप मन पर कावो पाना सीख सकते हैं और यदि आप इसकी प्रैक्टिस हर दिन करोगे तो कुछ समय आपका खुद पर इतना काबू हो जाएगा कि आप दुनिया में महान लोगों के एलिस्ट में सामिल हो जाओगे आप जिस टाइम वीडियो देख रहे हो आओ और कम से कम 15-30 मिनट किसी एक काम को लो और उसे पूरा करके देखो इससे आपको असली खुशी मिलेगी और confident भी बढ़ेगा कि मैं कुछ कर सकता हूँ यदि आप ने इस वीडियो को एकदम पूरा ध्यान से देखा है तो मैं दावा कर सकता हूँ कि आप थोरा सा ध्यान दोगे तो आप अपने मन पर काबू कर सकते हो दोस्तों आज का यूथ गलत दिशाओं में आगे बढ़ रहा है यदि आप इस वीडियो को सेर करेंगे तो इस वीडियो को देखकर बहुत सारे लोग सही रास्ते पर आएंगे उन्हें हिम्मत मिलेगी आपके एक सेर से बहुत से लोगों की मदद होगी इसलिए इस वीडियो को जरूर सेर करें आपके सेर करने में कोई पैसे नहीं लगेंगे आपके सेर से किसी के जीवन में बदलाव जरूर आएगा इसलिए इस वीडियो को तुरंग सेर करें और आज की यूत को सही मार्ग दरसंदेने में मेरी मदद करें यदि इस dwelling में थोड़ी मदद मिली हो तो लाइक करें आपके लाइक से मुझे पैसे नहीं मिलेंगे लेकिन मुझे खुसी मिलेगी मेरी पोश्ट से किसी लोगों की मदद हो रही है और इसी तरह के बहतरी वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को फ्रेस करें मकसद आपको आपके जीवन की सचाई बताना है थैंक यू दोस्तों और कॉमेंट बॉक्स में यस लिखें ताकि मुझे पता जलने कि कितनी लोग काबू कर सकते हैं जहिन दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में